हालो एवरीवन वेलकम टु कोशी का एजुकेशन मैं हूँ आपकी एजुकेटर पूर्णिमा देखिए आप लोगों को जो उर्दू फीमेल ठीक है पोस्ट कोड है 127 बाई 17 ठीक है जिनका 5 अगस्त को पेपर हुआ था उन लोगों का रेजल्ट आ चुका है ओके आप अपना जो भी मांक साय है वो देख सकते है प्लस ठीक है अपना जो भी डोकुमेंट से ये देखिए अपकी डिसबिलिटी चर्टिफिकेट्स या फिर जो भी गोर्मेnt एक सर्विसमें वगयारा के लिए जो भी है वो आप अपना यहां से क्या कर सकते है यहां पे आपको डालना है ठीक है upload करना है ये जो upload करने की date है ये आपकी 2 September से लेके 11 September तक की है ध्यान रखिएगा इसके बाद आप कोई भी document वहाँ नहीं डाल सकते हैं और अगर आप नहीं डाल पाओगे तो आपका अगर selection हो भी रखा है तो वो भी cancel हो जाएगा ठीक है इन्होंने ये बिल्कुल साफ लिखा हुआ है यहां पर कि आपको अपने जो documents है वहाँ पर upload करने हैं ठीक है जो link वहाँ पर दिया हुआ है और यह link just 10 days के लिए open हुआ है ठीक है यहां पर इन्होंने यह भी लिखा हुआ है कि मियर आस्किंग दा candidate for uploading document in the e-dozier module does not confirm him तो यह कह रहे हैं कि अगर हमने बोला ह अपलोड करो तो इसका मतलब यह नहीं है कि हम आपको selection दे रहे हैं ठीक है उसके बाद आपकी पूरी वो लोग verify करेंगे उसके बाद आपको selection का process स्टार्ट होगा एक तरह से जो भी document verify होंगे उसके बाद देखेंगे आपके पास कौन से certificate missing है कौन से certificate है ठीक है ना तो यह की information थी and please guys इसको जरूर शेर करें हो सकता है किसी बच्चे को पता ना लगे ठीक है तो यह आपका PZT उर्दू की तो समझ लो बच्चो आप लोगों के result आने start हो गए हैं जो cut off है ठीक है आप देख सकते हैं unreserved की 148.50 जब भी आप लोग मुझसे cut off पूछते थे तो मैं यही बोलती थी कि 50% के आसपास रहेगी चाहे 1-2% उपर चाहे 1-2% नीचे mostly ऐसे ही रहता है चाहे कोई भी exam हो ठीक है OBC की देखिए and यह आपकी SC की है ठीक है OBC की काफी कम गई है देखा जाए तो ठीक है तो यह आपकी information थी आज काफी notification हो गए है आप लोगों के लिए thank you guys